जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel dream job with Ankit पे। दोस्तों इस वीडियो में AOC का फॉर्म भर के आपको दिखाएंगे, पूरा स्टेप बाय स्टेप आपको हम रजिस्ट्रेशन से लेकर फाइनल प्रिंट आउट तक ले चलेंगे, तो पूरा वीडियो आप ध्यान से देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। अब दोस्तों हम ऑफिशियल साइट पे आ गए हैं। यहाँ पे अभी आपको इंटर लॉगिन नेम पासवर्ड का ऑप्शन मिल रहा होगा, लेकिन इसके पहले आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना होगा, क्योंकि अभी तक आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया है। तो उसके लिए आप क्रिएट न्यू अकाउंट पर क्लिक करेंगे करेंगे। यहाँ पे सबसे पहले आपको अपना नाम, मिडिल नेम में आपको बीच में अगर कोई नाम आपका है तो बीच में डालेंगे, नहीं तो सीधे आप लास्ट में नाम डालेंगे। जैसे कि मेरा नाम यहाँ पे अंकित कुमार है तो मैं मिडिल में नहीं डालूंगा, सिर्फ लास्ट में डालूंगा। अगर मेरा नाम बाई चांस अंकित कुमार सिंह होता या फिर कोई और होता तो मैं यहाँ पे कुमार और लास्ट में यहाँ पे हम सिंह डालता। ये फॉर एग्जांपल है, ठीक। तो मेरे में बीच में कुछ नहीं है तो मैं यहाँ पे सिर्फ कुमार लिखूँगा। इन केस अगर आपके पे अगर आपके लास्ट नेम नहीं है, लेकिन आपको यहाँ पे लास्ट नेम भरना कंपलसरी है, देख पा रहे होंगे आप। अगर मान लिया मेरा नाम सिर्फ अंकित होता तो मैं इस वाले में क्या भरता, यहाँ पे लास्ट कंपलसरी है, स्टार रेड लगा हुआ है, तो यहाँ पे दिया हुआ है their father's name in the field of last name. अगर आपका नाम, अगर आपका सिर्फ एक ही नाम है, candidate not having last name should fill their father's first name. तो यहाँ पे मुझे पिताजी के नाम का पहला नाम जो लिखना है वो यहाँ पे मुझे लिखना पड़ेगा, समझ रहे हैं। जैसे कि मेरे केस में यहाँ पे मैं रवि लिखता, ठीक। आगे बाकी और है तो उसको हम नहीं लिखेंगे, सिर्फ पहला जो यानी फर्स्ट नेम है वो आपको यहाँ पे लिखना है। तो यहाँ पे मेरे में है तो इस वजह से मैं सिर्फ कुमार लिख रहा हूँ, मैं आपको सिर्फ बता रहा हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डालना है, फिर यहाँ पे फादर्स फुल नेम डालना है, आपका जेंडर यहाँ सेलेक्ट करना है, मोबाइल नंबर यहाँ पे डालना है, ईमेल आईडी यहाँ डालनी है और पासवर्ड आपको बनाना है। पासवर्ड बनाने का तरीका मैं जो बताता हूँ आपको, सेम टू सेम वही पासवर्ड आप यूज करिए। यहाँ पे हैं तो पासवर्ड में आप पहला अक्षर एक कैपिटल रखिए, मैं आपको थोड़ा सा हिंट दे देता हूँ। जैसे कि मेरे केस में यहाँ पे पासवर्ड में मैं बनाता हूँ तो मैं पहला अक्षर कैपिटल देता हूँ, उसके बाद एक दो अक्षर आप स्मॉल ले सकते हैं अगर आप अपने नाम से हिसाब से बनाते हैं। फिर at the rate one two three four इस तरह से बना सकते हैं, आठ से तेरह करेक्टर में। ये सिंपल पासवर्ड है, इस तरह से आप बना लीजिए। ज़रूरी नहीं कि आप सेम वर्ड रखिए, क्योंकि अगर सेम रखेंगे तो हो सकता है कोई आपकी वर्ड जो है पासवर्ड जान जाए। तो आप इसको थोड़ा सा जो यहाँ पे वर्ड लिखे हुए हैं इसमें आप कुछ और डाल सकते हैं, मोबाइल नंबर डाल दीजिए लास्ट के दो चार डिजिट, या फिर आप डेट ऑफ बर्थ के डाल दीजिए, ईयर डाल दीजिए, कुछ भी डाल दीजिए। उसके बाद आपको कैप्चा कोड डाल के यहाँ पे रजिस्टर लॉगिन पे क्लिक करना है। अब दोस्तों आपके एक मोबाइल पे ओटीपी आएगा और एक ईमेल पे आएगा। ईमेल आईडी ओटीपी यहाँ पे दोनों डालने के बाद फिर आपको कैप्चा कोड डालना है और वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करना है। उसके बाद देखिए आएगा verification complete, now login with अपनी ईमेल आईडी, तो हम ओके पे क्लिक कर देंगे।
अब हमें क्या करना है, हमारा रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो गया है। अब हम यहाँ पे लॉगिन आईडी डालेंगे, जो भी हमारी लॉगिन आईडी होगा, जो हमने पासवर्ड बनाया है वो हम यहाँ पे डालेंगे, और जो कैप्चा कोड दिया है उसको भी यहाँ पे हम डाल के लॉगिन पे क्लिक करेंगे। अब दोस्तों देखेंगे आप लॉगिन यहाँ पे हो गए हैं। अब यहाँ पे बोला जा रहा है डिटेल एडवर्टाइजमेंट आप पढ़ लीजिए। हम तो यहाँ पे सारे चेक बॉक्स दिए हुए हैं, इन पे हम क्लिक कर लेते हैं। उसके बाद हम यहाँ पे भी एक नीचे है आई हियर बाय डिक्लेयर और agree and continue to fill application form पे हम क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आप आएंगे तो आपको यहाँ पे पोस्ट अप्लाई फॉर का ऑप्शन मिलेगा, फायरमैन या ट्रेड्समेट्स। तो आप किसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा। तो मैं यहाँ पे फायरमैन के लिए ये कर रहा हूँ। उसके बाद आप यहाँ पे अगर आप इसे चेंज करना चाहें तो यहाँ से चेंज भी कर सकते हैं, ठीक, तो चेंज हो जाएगा ये। उसके बाद फिर अदर रिलैक्सेशन में यहाँ पे अगर तीन साल का आपने यहाँ पे डिपार्टमेंटल कैंडिडेट के लिए है तो अगर इस पर हम नहीं क्लिक करेंगे क्योंकि हमारे पास कुछ है नहीं, I agree पे क्लिक करते हैं। अब यहाँ पे न्यू एप्लीकेशन का ऑप्शन आ रहा है, हम इस पर क्लिक करेंगे। एप्लीकेशन जनरेटेड सक्सेसफुली का ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल गया है। ओके पे क्लिक करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे आपको मैरिटल स्टेटस पे डालना है, सिंगल मैरिड जो भी हो, पहचान चिन्ह आपको यहाँ पे एक डालना है, तो आपके केस में जो भी हो आप डाल लेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे स्टेट या ओरिजिन आपको जो अपना राज्य डालना है, फिर हाउस नंबर या विलेज डालना है, और उसके बाद आप यहाँ पे अपना पिन कोड डालेंगे। पोस्ट ऑफिस ये ऑप्शन है, पोस्ट ऑफिस यहाँ पे डाल सकते हैं, पिन कोड यहाँ पे डालेंगे। फिर अगर आप, आपका एड्रेस दोनों सेम है तो आप यहाँ पे सेम पे क्लिक करेंगे। उसके बाद नीचे आपको यहाँ पे कास्ट, कैटेगरी एंड अदर का ऑप्शन आएगा। आप यहाँ पे अपनी जो भी कैटेगरी हो आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। और दोस्तों यहाँ पे आधार नंबर कंपलसरी नहीं है, आप डालना चाहें तो डालें, नहीं छोड़ सकते हैं। उसके बाद आपको ऊपर का ऊपर आपको ऑप्शन मिलेगा सेव का, नीचे कहीं भी कोई भी ऑप्शन नहीं है नेक्स्ट करने का, तो यहाँ पे हम सेव पे क्लिक करेंगे। अब आप देखेंगे आप डाटा सेव सक्सेसफुली दिखा रहा है, ओके पे हम क्लिक कर देंगे। आपको यहाँ पे दिख रहा होगा पर्सनल डिटेल, एजुकेशन को and additional detail, other detail, declaration, uploading document. अब आपको इसके बाद आपको इस वाले नंबर पे जाना है, तो हम इस पे क्लिक करेंगे। क्योंकि ये स्टेप हमारा कंप्लीट हो गया है, यहाँ पे नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन नहीं है, तो हम इस पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आप देखेंगे, थोड़ा सा मैं इसे कम करता हूँ। यहाँ पे आपको हाई स्कूल का रोल नंबर, स्कूल या कॉलेज का नाम, उसके बाद अपने राज्य का नाम, फिर यहाँ पे बोर्ड का नाम।
फिर आपको यहाँ पे पासिंग ईयर डालना है। फिर आपका यहाँ पे मार्क्स टोटल डालना है, यानी आपके कितने पूर्णांक थे। फिर उसके बाद आपने यहाँ पे कितने मार्क्स गेन किए हैं वो यहाँ पे आपको डालना है। उसके बाद उसी तरह से यहाँ पे आप, ये तो हो गया आपके हाई स्कूल का, ये अदर आपका ऑप्शन, अगर ट्वेल्थ का डालना चाहें ट्वेल्थ का डाल दीजिए, ग्रेजुएशन का डालना चाहें ग्रेजुएशन का डाल दीजिए। चलिए मैं यहाँ पे ट्वेल्थ डालता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना राज्य, रोल नंबर, स्कूल अपना भर लेंगे आप। फिर यहाँ से यूनिवर्सिटी का नाम, यूपी बोर्ड के लिए यूपी डालेंगे, आ जाएगा। और उसके बाद यहाँ पे पूर्णांक आपका जो भी होगा अपने आप अपने हिसाब से आप डालेंगे। उसके बाद यहाँ पे ग्रेजुएशन का ऑप्शन नहीं है तो यहाँ पे टाइपिंग का ऑप्शन है तो हम टाइपिंग डाल देते हैं। आपके केस में जो भी हो आप डालेंगे, लेकिन यहाँ पे ध्यान देना रहता है, अगर जैसे आप टाइपिंग, ये कंपलसरी नहीं है, अगर इसको आप यहाँ पे डालेंगे तो फिर आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा कि आपने कहाँ पे किया है और कितने साल का एक्सपीरियंस है, आपको यहाँ पे मेंशन करना पड़ेगा। अब यहाँ पे अगर आप में कुछ है तो आप डालें, नहीं तो उसको छोड़ सकते हैं, कंपलसरी नहीं है। क्योंकि यहाँ पे हमारे पास मान लीजिए टाइपिंग तो है, लेकिन अब ये पूछ रहा है कि आपने गवर्नमेंट में किया है, प्राइवेट में किया है, कितने साल का एक्सपीरियंस है, ये सारी चीज़ें यहाँ पे कर रहा है। अगर देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन और आप देखने को मिलेगा ऐड करने का। अगर यहाँ पे आप क्वालिफिकेशन में ग्रेजुएशन का भी डालना चाहें तो आप ऐड करके डाल सकते हैं, नहीं तो यहाँ पे सिर्फ हाई स्कूल मांगा है तो कोई दिक्कत नहीं है, है तो आप डाल सकते हैं, कोई इशू नहीं होगा। अब ये हमारे ये स्टेप कंप्लीट हो गया, ये हो गया। अब हमको अदर डिटेल पे जाना है। अब यहाँ पे पूछ रहा है कि आप एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज में रजिस्ट्रेशन है या नहीं है, तो अगर आपके पास है तो आप यस करेंगे, नहीं है तो नो कर देंगे। तो मेरा है लेकिन मैं तब भी मैं नो कर रहा हूँ, क्योंकि ज़्यादातर लोगों के पास नहीं होगा। तो इसको हम नो ही रहने देते हैं और सेव पे क्लिक करते हैं। आपको थोड़ा सा समय पर सेव सेव करते जाना है, जिससे कि जो आप फिल कर रहे हैं वो आपका डिलीट ना हो। अब आपको लास्ट में आना है अपलोडिंग डॉक्यूमेंट पे। ये हमने स्टेप कंप्लीट कर लिए हैं, अब हम अपलोडिंग डॉक्यूमेंट पे आएंगे। यहाँ पे आपको अपलोड करना है फ़ोटो, सिग्नेचर, आईडी कार्ड और टेंथ का सर्टिफिकेट। दोस्तों हमने यहाँ पे फ़ोटो, साइन और आईडी कार्ड और प्लस आपका टेंथ सर्टिफिकेट ये अपलोड करने का सेपरेट वीडियो मैंने अलग से बना दिया है, जिससे कि आपको प्रॉब्लम ना हो। अगर आप एक वीडियो में देखेंगे तो आपको वीडियो काफ़ी लंबा लगेगा, इस वजह से मैंने सेपरेट फ़ोटो साइन का वीडियो बना दिया है। अब मैं आपको इसके आगे का प्रोसेस बताता हूँ। अगर आप देखना चाहते हैं कि आपने फ़ोटो जो अपलोड किया है वो सही से दिख रहा है या नहीं दिख रहा है, तो आप इस पर क्लिक करेंगे। सिग्नेचर देखना है तो आप सिग्नेचर पे क्लिक करेंगे, ये आपका यहाँ पे विजिबल हो जाएगा। उसी तरह आप आधार कार्ड और टेंथ का देख लेंगे, उसके बाद ही फाइनल सबमिट करेंगे। फिर यहाँ पे सेव पे क्लिक करेंगे, सेव हो जाएगा। उसके बाद आपको लास्ट पे आना है डिक्लेरेशन। डिक्लेरेशन पे आएंगे तो आपको यहाँ पे एग्जाम सिटी का ऑप्शन मिलेगा। आप यहाँ पे पांच सिटी चूज करेंगे जो भी आपको एग्ज़ाम देना हो। यहाँ पे हमने पहला तो प्रयागराज चूज कर लिया है, दूसरा मैं देखता हूँ लखनऊ मेरे पाँच सेंटर कंप्लीट हो गए हैं। अब आपको यहाँ पे लोकेशन फॉर एम्प्लॉयमेंट डालना है कि आपको जॉब कहाँ करनी है वो आपको यहाँ पे डालने हैं। ये चीज़ें आपको अलग से सिलेक्ट करनी है, अभी हमने यहाँ पे सिलेक्ट नहीं किया है। इसके लिए आपको नोटिफिकेशन देखना होगा। मैंने इस पर एक वीडियो बनाया हुआ है दोस्तों, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, इसको आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। Region wise breakup vacancy in the above mention post are under यहाँ पे दे रहा है। आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, यदि आप यूपी से बिलोंग करते हैं तो आपको सेंट्रल वेस्ट पहले नंबर पे सिलेक्ट करना है। तो अपने राज्य के हिसाब से, वैकेंसी के हिसाब से यहाँ पे आप सिलेक्ट कर सकते हैं। फायरमैन में कितनी है, ट्रेड्समेट में कितनी है, ये वैकेंसियाँ दी गई हैं और आपका राज्य दिया हुआ है, तो आप उसी हिसाब से यहाँ पे ऑर्डर प्रेफरेंस सेलेक्ट करिएगा। तो ये हमने सातों प्रेफरेंस फिल कर लिए हैं। अब हम यहाँ पे आई here by confirm पे क्लिक करेंगे और ये भी हम कंफर्म करेंगे और यहाँ पे प्लेस में आपका जो भी स्थान होगा अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम यहाँ पे डाल सकते हैं। उसके बाद जो कैप्चर कोड दिया है इसको डाल के प्रीव्यू एंड सबमिट पे क्लिक करेंगे। अब आपका ये पूरा प्रीव्यू दिख जाएगा, आपको अच्छे से अच्छे से देख लेना है। उसके बाद यहाँ पे सबमिट करना है। आप इसे प्रिंट करके भी देख सकते हैं, लेकिन उससे पहले आपको अच्छे से इसे ऐसे ही चेक कर लेना है। यहाँ से आप इसको स्क्रॉल करेंगे तो स्क्रॉल हो जाएगा, फिर सबमिट पे आपको क्लिक करना है। अब फॉर्म में आप देखेंगे तो आपने जो प्रेफरेंस यहाँ पे दिया हुआ है ये प्रेफरेंस आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद आपने फॉर्म की इस डेट को फिल किया तो चलो छः फरवरी यहाँ पे दिखा रहा है। अब यहाँ पे हम सबमिट पे क्लिक करेंगे। दोस्तों यहाँ पे जरा are you sure to submit, after submission no changes is allowed, click submit. तो हम कंटिन्यू पे यहाँ पे क्लिक करते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको यहाँ पे सारा चीज़ समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर कोई कंफ्यूजन है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए और चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। मिलते हैं इस वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।